व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक English author Richard Brinsley Sheridan का बहुत ही famous play the Rivals. Sheridan एक आयरिश प्ले राइट हैं जो 30 अक्टूबर 1751 में डबलिन में पैदा हुए। आठ साल की उम्र में England आ गए और एक ब्रिटिश बोर्डिंग स्कूल से एजुकेशन रिसीव की। शेरिडन लिटरेरी फैमिली से बिलोंग करते थे। इनके फादर एक्टर थे और इनकी मदर एक सक्सेसफुल प्ले राइट और नॉवलिस्ट थी। शेरिडन के ग्रैंडफादर जोनाथन स्विफ्ट के बहुत अच्छे दोस्त थे। यूं ये पूरी फैमिली आर्ट और लिटरेचर से जुड़ी हुई थी। बोर्डिंग स्कूल छोड़ने के कुछ टाइम बाद ही शेरिडन अपनी फैमिली के साथ England के सिटी Bath में चले गए। 1572 में यहाँ शेरिडन को एक यंग और ब्यूटीफुल सिंगर से प्यार हो गया, जिसका नाम एलिजाबेथ लाइनली था। यही रिलेशनशिप शेरिडन की इंस्पिरेशन बना और उन्होंने ग्रेट वर्क्स प्रोड्यूस किए। The Rivals के अलावा शेरिडन का दूसरा फेमस प्ले है the school for scandal, जो 1777 में पब्लिश हुआ। शेरिडन के ये दोनों प्ले बहुत फेमस हुए और इनके थ्रू उन्होंने बहुत नाम और पैसा कमाया। फिर शेरिडन ने ड्ररी लेन थिएटर को मैनेज करने की जॉब की। इस थिएट्रिकल करियर के अलावा शेरिडन तकरीबन 32 सालों तक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे। लेकिन 1808 में ड्ररी लेन थिएटर को आग लग गई। थिएटर के जलने के बाद शेरिडन को बहुत नुकसान हुआ। उन्हें पार्लियामेंट से निकाल दिया गया। यूं ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में शेरिडन को फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ी। 7 जुलाई 1816 को शेरिडन की England में डेथ हो गई। ये प्ले 1775 में लिखा गया और इसे परफॉर्म भी 1775 में ही किया गया। इसकी सेटिंग रखी गई England के सिटी Bath में और इसका जॉनरा है कॉमेडी, कॉमेडी ऑफ मैनर्स, यानी ऐसी कॉमेडी जिसमें एक पर्टिकुलर सोसाइटी के लोगों के मैनर्स और सोशल बिहेवियर्स को क्रिटिसाइज़ किया जाता है और विटी डायलॉग्स इस्तेमाल किए जाते हैं। अगर बात करें कि ये प्ले क्यों लिखा गया, इसके लिखने का क्या पर्पस यानी क्या मकसद है, तो ये प्ले जॉर्जियन एरा में लिखा गया जब England में सोशल और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स हो रहे थे। ये पीरियड 1714 से 1830 तक रहा। George first, George second, George third और जॉर्ज फोर्थ ने England पर हुकूमत की और इन्हीं के नाम से इस टाइम पीरियड का नाम भी जॉर्जियन एरा रख दिया गया। इस टाइम स्ट्रिक्ट सोशल हायरार्की थी, यानी सोसाइटी अमीर और गरीब में तकसीम थी। डिफरेंट सोशल चेंजेस हुई तो मिडिल क्लास भी राइज होने लगी। अपर क्लास के लाइफस्टाइल और मैनर्स को कॉपी करने लगी। ये play in manners, social status, wealth और अरेंज मैरिजेस जैसे सोशल कन्वेंशंस को क्रिटिसाइज़ करता है।
अगर बात करें इस प्ले के इम्पोर्टेंट थीम्स की तो सबसे पहले है लव एंड कोर्टशिप। ये प्ले रोमांटिक रिलेशनशिप्स में आने वाली रुकावटों को हाईलाइट करता है। ओल्ड जनरेशन्स अपने बच्चों की शादी नाम, पैसा और रुतबा देखकर करते थे। फॉर एग्जाम्पल हम आगे प्ले में देखेंगे कि प्ले के प्रोटैगनिस्ट जैक एब्सोल्यूट को उसका फादर उसकी पसंद की शादी नहीं करने देता। यूँ उनके दरमियान एक जनरेशनल गैप था। फिर है अपीयरेंस वर्सेस रियलिटी। करेक्टर्स दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए और अपना गोल अचीव करने के लिए अपनी आइडेंटिटी चेंज करते हैं और वो बनने की कोशिश करते हैं जो वो हकीकत में नहीं होते। एब्सोल्यूट लीडिया को इम्प्रेस करने के लिए और उससे शादी करने के लिए अपनी आइडेंटिटी चेंज कर लेता है और एक गरीब आदमी बन जाता है। फिर है जेंडर रोल्स। एटीन सेंचुरी में जब ये प्ले लिखा गया तब हर जेंडर के कुछ स्पेसिफिक रोल्स होते थे। फॉर एग्जांपल अगर एक औरत है तो उसके कुछ स्पेसिफिक रोल्स होते थे। इस तरह मर्द के रोल्स भी डिफाइन कर दिए जाते थे। तो चलिए प्ले की summary स्टार्ट करते हैं। कहानी के शुरू में दो सर्वेंट्स यानी दो गुलाम Bath सिटी की गलियों में घूम रहे होते हैं। एक का नाम है फैग और दूसरा है थॉमस। थॉमस फैग से कहता है कि मेरा master sir Anthony Absolute Bath city में आ गया है और अब उसने यहीं रहने का फैसला किया है। दूसरी तरफ फैग कहता है कि अब मेरा मास्टर कैप्टन जैक एब्सोल्यूट नहीं है, बल्कि मेरा न्यू मास्टर एंसन बेवर्ली है, क्योंकि एब्सोल्यूट ने अपनी आइडेंटिटी चेंज कर ली है और उसकी न्यू आइडेंटिटी एंसन बेवर्ली है। सर एंथनी एब्सोल्यूट एक अमीर आदमी है, पैसे और सोशल स्टेटस को सबसे ज़्यादा वैल्यू देता है। ये एक ट्रेडिशनल पैट्रियार्क है और अपने बेटे की शादी अपनी मर्ज़ी से कराना चाहता है। इसका एक बेटा है कैप्टन जैक एब्सोल्यूट, जो ब्रिटिश आर्मी में कैप्टन है। एब्सोल्यूट लीडिया नाम की एक लड़की से प्यार करता है और लीडिया को इम्प्रेस करने में लगा हुआ है। लीडिया लैंग्विश एक यंग और ब्यूटीफुल गर्ल है और बुक ऑब्सेस्ड है, यानी किताबें और नॉवेल्स बहुत पढ़ती है। लीडिया कन्वेंशनल वे को चैलेंज करती है और पैसे के लिए नहीं बल्कि प्यार के लिए शादी करना चाहती है। लीडिया चाहती है कि वो एक गरीब आदमी से शादी करे, क्योंकि इसके लिए गरीबी में ज़िंदगी गुजारना ही असली फ़न है। इसलिए एब्सोल्यूट लीडिया को इम्प्रेस करने के लिए अपनी आइडेंटिटी चेंज कर लेता है और एक गरीब आदमी बन जाता है। एब्सोल्यूट अपना नया नाम एंसन बेवर्ली रखता है। एब्सोल्यूट इसकी रियल आइडेंटिटी है और ये एक अमीर आदमी है। एंसन बेवर्ली इसकी फॉल्स आइडेंटिटी है और ये लीडिया को इम्प्रेस करने के लिए एक गरीब आदमी बना है।
दूसरी तरफ लीडिया अपनी सर्वेंट लूसी के साथ नॉवल डिस्कस कर रही होती है कि ऊपर से जूलिया आती है। जूलिया लीडिया की कज़न है जो अभी अभी अपने गार्डियन सर एंथनी के साथ Bath सिटी में आई है। लीडिया जूलिया को अपने पुअर लवर बेवर्ली के बारे में बताती है, लेकिन लीडिया की एक आंट मिसेस मैलाप्रोप वो नहीं चाहती कि लीडिया इस गरीब बेवर्ली से शादी करे, लेकिन खुद मिसेस मैलाप्रोप एक आयरिश आदमी को चुपके चुपके लव लेटर्स लिखती हैं जिसका नाम सर लूसियस है। मैलाप्रोपिज्म टर्म भी शेरिडन के करेक्टर मिसेस मैलाप्रोप से कॉइन की गई है, जिसका मतलब है अनइंटेंशनली या ह्यूमरस वे में वर्ड्स का मिसयूज़ करना। मिसेस मैलाप्रोप सोफिस्टिकेटेड और एजुकेटेड नज़र आने के लिए वर्ड्स का मिसयूज़ करती हैं। जूलिया को लीडिया की इस बात पर यकीन नहीं आता कि लीडिया सच में गरीब बेवर्ली से शादी करना चाहती है। जूलिया लीडिया को इस पागलपन से मना करती है कि वो ये शादी ना करे। लीडिया अपनी जायदाद के दो हिस्से छोड़ देती है ताकि सब उसकी बेवर्ली से शादी करवाने पर राज़ी हो जाएं। लीडिया जूलिया का मजाक उड़ाती है कि तुम मुझे क्यों मना कर रही हो, तुम्हारा खुद का मंगेतर तुम पर शक करता है, बात बात पर तुम्हें डांटता है और जेलस होता है। तो जूलिया अपने मंगेतर के बैड टेम्पर को डिफेंड करते हुए कहती है कि वो मुझ पर शक नहीं करता बल्कि वो मुझसे प्यार करता है और इसीलिए मुझे डांटता है। फिर सर एंथनी मिसेस मैलाप्रोप के पास आते हैं और वो दोनों लीडिया और एब्सोल्यूट की शादी की बात करते हैं। मिसेस मैलाप्रोप बताती हैं कि लीडिया गरीब बेवर्ली से शादी करना चाहती है। सर एंथनी कहते हैं कि ये उसकी रीडिंग की वजह से है, बहुत ज़्यादा किताबें पढ़ने की वजह से वो ये डिमांड कर रही है, इसलिए औरतों को इतनी एजुकेशन नहीं दी जानी चाहिए, उन्हें अनपढ़ ही होना चाहिए। सर एंथनी के जाने के बाद मिसेस मैलाप्रोप लूसी से पूछती हैं कि सर लूसियस की तरफ से जो लेटर्स आ रहे हैं, क्या उन लेटर्स के बारे में लीडिया जानती है? तो लूसी कहती है नहीं, इस बारे में लीडिया कुछ नहीं जानती। मिसेस मैलाप्रोप कहती हैं कि लीडिया को इस बारे में पता चलना भी नहीं चाहिए। और फिर लूसी को एक और लेटर देती हैं कि वो ये लेटर सर लूसियस को दे आए। लूसी अकेले में खुश होती है कि उसने लेटर्स देने के बदले में सर लूसियस से कितने गिफ्ट्स इकट्ठे कर लिए हैं। सर लूसियस अपनी तरफ से वो लेटर्स लीडिया को लिख रहे थे, लेकिन लूसी वो सारे लव लेटर्स लीडिया की आंट मिसेस मैलाप्रोप को दे रही थी और सर लूसियस को यकीन दिलाती है कि ये सारे लव लेटर्स लीडिया के पास जा रहे हैं। लूसी ने ही मिसेस मैलाप्रोप को बताया था कि लीडिया गरीब बेवर्ली से शादी करना चाहती है। यूं लूसी बहुत ही होशियारी और जासूसी का काम कर रही थी।
फिर जूलिया का मंगेतर फॉकलैंड एब्सोल्यूट से कहता है कि वो मिसेस मैलाप्रॉप से मेरी और लीडिया की शादी की बात करें, लेकिन एब्सोल्यूट कहता है कि लीडिया किसी भी अमीर आदमी से शादी नहीं करना चाहती, इसलिए वो तुमसे भी नहीं करेगी। फॉकलैंड कहता है कि ये मैं अपने लिए नहीं कर रहा बल्कि जूलिया के लिए कर रहा हूँ। जूलिया से सेपरेट होने के बाद मैं उसके लिए परेशान हूँ। एब्सोल्यूट कहता है कि जूलिया Bath सिटी में बिल्कुल ठीक है और वो इस बारे में बॉब एकर से भी पूछ सकता है। फिर बॉब एकर्स आता है और बताता है कि जूलिया बिल्कुल ठीक है और सबके साथ बहुत चार्मिंग वे में हंस हंस कर बात करती है। फॉकलैंड जो पहले ही छोटी छोटी बात पर जूलिया पर शक करता था, वो ये सुनकर गुस्से में आ जाता है। फिर बॉब एकर्स एब्सोल्यूट के पास आता है और कहता है कि मैं लीडिया को इम्प्रेस करना चाहता हूँ। एकर्स नहीं जानता था कि एब्सोल्यूट ने खुद भी लीडिया को इम्प्रेस करने के लिए अपनी आइडेंटिटी चेंज कर रखी है। फिर सर एंथनी अपने बेटे एब्सोल्यूट के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं तुम्हारी शादी कर रहा हूँ, लेकिन एब्सोल्यूट कहता है कि मैं ऑलरेडी किसी से लव करता हूँ और मैं अपनी मर्जी से ही शादी करूँगा। इस डिसोबीडियंस पर सर एंथनी को बहुत गुस्सा आता है। फिर लूसी फैग को बताती है कि मिसेस मैलाप्रॉप लीडिया की शादी उस गरीब बेवर्ली से नहीं करवा रही। फैग जल्दी ही जाकर ये बात एब्सोल्यूट को बताता है कि मास्टर, जिस लड़की से आप शादी करना चाहते हैं, आपका फादर भी उसी लड़की से आपकी शादी करवा रहा है। एब्सोल्यूट फ़ौरन से सर एंथनी के पास जाता है और कहता है कि फादर, आप जिससे भी मेरी शादी करवाएंगे मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ, चाहे वो बदसूरत ही क्यों ना हो। सर एंथनी बहुत हैरान होते हैं कि एब्सोल्यूट अचानक से कैसे मान गया है। फॉकलैंड जूलिया से पूछता है कि वो क्यों सबसे हंस हंस कर बातें करती रही है, तो जूलिया कहती है कि मैं अपने अफसुर्दा चेहरे को छुपाने के लिए खुश होने का बहाना कर रही थी ताकि कोई ये ना समझे कि मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। इस पर फॉकलैंड जूलिया को फिर से डांटता है और वो रोती हुई वहाँ से चली जाती है। फिर कैप्टन एब्सोल्यूट अपनी रियल आइडेंटिटी के साथ यानी एब्सोल्यूट बनकर ही मिसेस मैलाप्रॉप के घर जाता है। मिसेस मैलाप्रॉप एब्सोल्यूट को देखकर बहुत खुश होती हैं और लीडिया को नीचे बुलाती हैं। लीडिया अपने लवर बेवर्ली को देखकर बहुत हैरान हो जाती है और कहती है कि मेरी आंट को इम्प्रेस करने के लिए तुम एब्सोल्यूट बनकर यहाँ क्यों आए हो? तो एब्सोल्यूट कहता है कि हाँ, मैं तुमसे मिलने के लिए और मिसेस मैलाप्रॉप को खुश करने के लिए यहाँ एब्सोल्यूट बनकर आया हूँ। इनकी ये बातें मिसेस मैलाप्रॉप सुन लेती है और समझती है कि शायद लीडिया एब्सोल्यूट को रिजेक्ट कर रही है। वो लीडिया को वहाँ से भेज देती हैं।
फिर सर लूसियस बॉब एकर्स के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं Bath सिटी में लीडिया से मिलने आया हूँ, क्योंकि बेवर्ली नाम का एक आदमी लीडिया के पीछे पड़ गया है। सर लूसियस बेवर्ली को लेटर ऑफ चैलेंज लिखते हैं और लड़ाई करने का कहते हैं। दूसरी तरफ सर एंथनी अपने बेटे एब्सोल्यूट को लेकर मिसेस मैलाप्रोप के घर चले जाते हैं। लीडिया एब्सोल्यूट को बेवर्ली कहकर बुलाती है और कहती है कि ये बेवर्ली है। यूं सारी हकीकत खुलकर सामने आ जाती है कि एब्सोल्यूट भी यही है और बेवर्ली भी यही है। बेवर्ली के इस झूठ पर सब हैरान होते हैं और थोड़ी देर के लिए लीडिया और एब्सोल्यूट को अकेला छोड़ देते हैं। लीडिया बहुत गुस्सा करती है, एक मिनिएचर पोर्ट्रेट एब्सोल्यूट की तरफ फेंकती है और कहती है कि तुमने मेरे साथ झूठ बोलकर मुझे धोखा दिया है, इसलिए मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूंगी। एब्सोल्यूट वहां से चला जाता है और सर लूसियस का चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। फिर एब्सोल्यूट फॉकलैंड के पास जाता है, उसे जाकर सब कुछ बताता है और कहता है कि मेरी इस डुअल में हेल्प करो। फॉकलैंड मदद के लिए राज़ी हो जाता है। दूसरी तरफ फॉकलैंड को जूलिया का लेटर रिसीव होता है, जिसमें जूलिया फॉकलैंड को उसके बुरे बिहेवियर की वजह से माफ़ कर देती है। फॉकलैंड फिर से जूलिया पर शक करता है और सोचता है कि जूलिया को टेस्ट करने का ये सही मौका है कि क्या वो वाकई मुझसे प्यार करती है या नहीं। फॉकलैंड जूलिया से कहता है कि मैं England जा रहा हूँ, मेरी किसी से लड़ाई हो गई थी, इसीलिए मैं वहाँ जा रहा हूँ। जूलिया कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी। फॉकलैंड कहता है कि मेरे पास ज़्यादा पैसे भी नहीं हैं और तुम्हें वहाँ प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। लेकिन जूलिया कहती है कि मैं फिर भी तुम्हारे साथ जाने के लिए तैयार हूँ। अब फॉकलैंड को यकीन हो गया था कि जूलिया सच में उससे प्यार करती है, इसलिए वो जूलिया को सच बताता है कि वो England नहीं जा रहा बल्कि एब्सोल्यूट के साथ जा रहा है। जूलिया को एक बार फिर फॉकलैंड का झूठ बुरा लगता है और वो कहती है कि बस ये तुम्हारा फाइनल झूठ था, अब मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। थोड़ी देर बाद जूलिया लीडिया के पास आती है। लीडिया उसे एब्सोल्यूट की डुअल आइडेंटिटी के बारे में बताती है तो जूलिया कहती है कि मैं सब पहले से जानती हूँ, फॉकलैंड मुझे सब बता चुका है। जूलिया लीडिया से कहती है कि तुम प्रैक्टिकल होकर सोचो और एब्सोल्यूट से शादी कर लो। इतने में फैग और मिसेस मैलाप्रोप भी वहां आ जाते हैं और बताते हैं कि आज रात एब्सोल्यूट और सर लूसियस की लड़ाई होने वाली है और इस लड़ाई में फॉकलैंड और बॉब एकर्स भी शामिल हैं।
ये सब लोग इस लड़ाई को रोकने के लिए भागती हैं। सर लूसियस फॉकलैंड को बेवर्ली समझता है और एकर्स से कहता है कि आगे होकर लड़ाई शुरू करो, लेकिन एकर्स लड़ने से इनकार कर देता है और कहता है कि मैं ये लड़ाई नहीं लड़ूंगा। सर लूसियस एकर्स को बुजदिल कहकर खुद आगे बढ़ता है। एब्सोल्यूट सब सच बता देता है कि बेवर्ली मेरी false identity थी, लेकिन सर लूसियस फिर भी लड़ना चाहता था। इन दोनों की लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी लीडिया, जूलिया और मिसेस मैलाप्रोप भी वहां आ जाती हैं। जूलिया लीडिया से कहती है कि तुम मान लो कि तुम एब्सोल्यूट से प्यार करती हो ताकि ये लड़ाई रुक जाए। लीडिया वहां एक्सेप्ट कर लेती है कि हाँ, वो एब्सोल्यूट से प्यार करती है। सर लूसियस लव लेटर निकाल लेता है तो लीडिया कहती है कि ये लेटर मैंने नहीं लिखा। मिसेस मैलाप्रोप कन्फेस कर लेती है कि ये लेटर्स मैंने लिखे हैं, लीडिया ने नहीं लिखे। सर लूसियस मिसेस मैलाप्रोप में कोई इंटरेस्ट शो नहीं करता और वहाँ से चला जाता है। लीडिया और एब्सोल्यूट शादी के लिए तैयार हो जाते हैं। सर एंथनी जूलिया से कहते हैं कि तुम भी फॉकलैंड से शादी कर लो, हो सकता है वो शादी करने से ठीक हो जाए। यूं प्ले के आखिर में न्यूली इंगेज्ड कपल्स के लिए पार्टी रखी जाती है और इसी के साथ ये प्ले एंड होता है। अगर बात करें टाइटल सिग्निफिकेंस की तो Rivals कहते हैं कंपिटिटर्स को या ओपोनेंट्स को। बॉब एकर्स और एब्सोल्यूट Rivals थे। दोनों लीडिया का प्यार हासिल करने और लीडिया को इम्प्रेस करने की कोशिश में थे। इनके दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी जिनकी वजह से लास्ट में लड़ाई होती है। जैक एब्सोल्यूट की अपनी डुअल आइडेंटिटी भी राइवलरी क्रिएट करती है। एक तरफ वो एंसन बेवर्ली बनकर लीडिया को इम्प्रेस करने में लगा हुआ था तो दूसरी तरफ एब्सोल्यूट बनकर अपने फादर की बात भी मानना चाहता था। फिर एक तरफ रोमांटिक आइडियलिस्ट लीडिया थी, यानी प्यार के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारना चाह रही थी, तो दूसरी तरफ सोशल एक्सपेक्टेशंस और मिसेस मैलाप्रोप उसकी Rivals थी। फिर मिसेस मैलाप्रोप और उसकी मैलाप्रोपिज्म भी राइवलरी क्रिएट करती हैं। मिसेस मैलाप्रोप एजुकेटेड और सोफिस्टिकेटेड नज़र आने के लिए लफ्ज़ों का गलत इस्तेमाल करती हैं। अगर बात करें इस प्ले के इम्पोर्टेंट सिंबल्स की तो सबसे पहले है द डुएल। एब्सोल्यूट और सर लूसियस की लड़ाई सिंबलाइज करती है मैस्कुलिन ऑनर और प्राइड को। ये सोशल एक्सपेक्टेशंस थी कि मेन अपनी ऑनर को डिफेंड करने के लिए लड़ते थे। फिर है लव लेटर्स जो सिंबलाइज करते हैं अनकंडीशनल लव अफेयर को। फिर है मैलाप्रोपिज्म जो मिसेस मैलाप्रोप की एजुकेटेड नज़र आने की डिज़ायर का सिंबल है। फिर इस प्ले की सेटिंग Bath सिंबल है सोशल स्टेटस और नॉर्म्स का।
व्यूअर्स, आप इस प्ले के नोट्स पीडीएफ फॉर्म में हासिल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। व्यूअर्स, इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching.